हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको कोडिंग नहीं आती है, यहाँ तक कि अगर आपको वर्डप्रेस नहीं आता है, तब भी आप अपने लिए एक परफेक्ट website बना सकते हैं। वो कैसे? इसके लिए आप एआई यानी Artificial Intelligence का यूज़ कर सकते हैं, साथ ही आप website builder का भी यूज़ कर सकते हैं और अपने लिए बहुत ही ज़्यादा फास्ट website को बना सकते हैं। अब ये जो website है आप अपने क्लाइंट्स के लिए बना सकते हैं या फिर अपने किसी भी बिजनेस के लिए एक अच्छी website बना सकते हैं। और इतना ही नहीं फ्रेंड्स, आप अपने लिए एक ई कॉमर्स स्टोर भी सेटअप कर सकते हैं और आप चाहें तो अपना एक blog बना सकते हैं, उसमें आर्टिकल लिखकर अच्छी खासी ऑनलाइन अर्निंग करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए website को बनाना शुरू करते हैं। मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं micro solution. ओके फ्रेंड्स, तो मैं आ चुका हूं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। सबसे पहले मैं आपको एक डेमो देना चाहूँगा कि हम इस तरह की एक website बनाने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम इस ट्यूटोरियल के अंदर इस तरह की website को बनाने वाले हैं और इस website को बनाना बहुत ही इजी है। आप कुछ ही मिनट्स के अंदर इस website को बना सकते हैं। यहाँ पर इस website के अंदर देखिए ये सभी मेन्यूज़ हैं, जैसे अबाउट अस हो गया हमारा, हम इन मेन्यूज़ को चेंज कर सकते हैं। साथ ही इसके अंदर आपको कॉन्टैक्ट वाला फॉर्म भी मिल जाएगा और इसको बड़े ही आसानी से यूज़ किया जा सकता है, जबकि वर्डप्रेस में और अगर आप कोडिंग से करते हैं तो इसमें काफ़ी टाइम लगता है। चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। इस तरह की website को बनाने के लिए आपको एक अच्छे website builder की जरूरत पड़ती है। तो मैं यहाँ पर होस्टिंगर कंपनी के website builder को यूज़ करूंगा। साथ ही यहाँ पर आपको Artificial Intelligence की फैसिलिटी भी मिलती है और उसका यूज़ करके आप बहुत ही ज़्यादा फास्ट website बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस website को ओपन करने के लिए लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में दे रखा है। आप जैसे उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाली website ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको website builder का ये लिंक दिखाई देगा। अगर आपको फ्यूचर में लिंक दिखाई ना दे तो आप किसी भी मेन्यू में जाकर देख लेना, आपको website builder पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स, अभी जब मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस समय यहाँ पर इसकी जो प्राइस है वो one forty nine rupees per month चल रही है। और अगर आप फ्यूचर में कभी इस पेज को देख रहे होंगे तो हो सकता है कि पेज आपके सामने कुछ डिफरेंट दिखाई दे और यहाँ पर जो प्राइस है वो कम ज़्यादा हो सकती है। देखिए, जब भी सेल चलती है तो सेल के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्राइस शो होती है। अगर सेल नहीं है तो प्राइस थोड़ी बड़ी होगी, अगर सेल है तो प्राइस कम होगी। तो ये फ्यूचर में डिपेंड करेगा कि कौन सी सेल चल रही है। तो आप कंफ्यूज मत होना अगर ये पेज आपको डिफरेंट दिखाई दे। उस समय जो भी सेल चल रही होगी वो उस समय के हिसाब से बेस्ट होगी। अभी फिलहाल होस्टिंगर पर आपको website builder वाला ये plan just one forty nine rupees per month में मिल जाएगा। आप चाहो तो क्लेम डील वाले इस बटन पर क्लिक करके डायरेक्ट परचेज कर सकते हैं, या फिर आप स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आना और यहाँ पर आपको मिलेगा एड टू कार्ड का ऑप्शन। यहाँ पर मैं आपको पहले कुछ बेसिक फीचर बता देता हूँ इस प्लान के साथ अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको seven ninety nine rupees value वाला एक डोमेन नेम फ्री मिल जाएगा। आपको डोमेन नेम अलग से परचेस करने की जरूरत नहीं है। आपको अपने website के लिए एक नाम की जरूरत पड़ेगी, उसे ही डोमेन नेम कहते हैं, जो कि यहाँ पर आपको इस प्लान के साथ फ्री में मिल रहा है। ठीक है, आपको फ्री ईमेल मिल रहा है इसके साथ, आपको ई कॉमर्स वाले फीचर्स भी फ्री मिल जाते हैं और मार्केटिंग इंटीग्रेशन के लिए भी आपको काफ़ी सारी फैसिलिटी मिलती है। ट्वेंटी फोर सेवन आपको कस्टमर सपोर्ट मिल जाता है और यहाँ पर आपको थ्री मंथ के लिए एक्स्ट्रा फ्री मिल रहा है।
आप जितने भी मंथ के लिए परचेस करेंगे उसके साथ आपको थ्री मंथ का एक्स्ट्रा फ्री मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको एआई फीचर्स मिलते हैं। एआई फीचर्स के अंदर काफ़ी कुछ है, अभी मैं आपको आगे चल के डिटेल में बताने वाला हूँ। हंड्रेड वेबसाइट तक आप इस प्लान के साथ अपलोड कर सकते हैं, यानी अगर आपने एक बार प्लान को परचेस करा तो उसके अंदर आप हंड्रेड वेबसाइट तक अपलोड कर सकते हैं। अनलिमिटेड यहाँ पर ट्रैफिक रहता है, ठीक है। उसके बाद आपको अनलिमिटेड फ्री एसएसएल मिलता है। एसएसएल से आपकी वेबसाइट में ऐसा लॉक का साइन आएगा और आपकी वेबसाइट सिक्योर दिखाई देगी और इसके अंदर वेब होस्टिंग इंक्लूड मिलती है। तो कुल मिलाकर ये प्लान अगर आप परचेस करते हैं तो एक तरह से आप वेब होस्टिंग ही परचेस कर रहे हैं। और अगर आपके पास ऑलरेडी होस्टिंगर की वेब होस्टिंग है तब भी आप website builder का यूज़ करके अपनी वेबसाइट को बना सकते हैं, ठीक है। नहीं है तो आप website builder परचेस करेंगे तब भी एक वेब होस्टिंग ही परचेस हो रही है, इस बात को ध्यान रखना। तो यहाँ पर मैं एड टू कार्ट पर क्लिक करता हूँ। ओके, जैसे मैंने यहाँ पर एड टू कार्ट पर क्लिक करा तो ये जो नेक्स्ट पेज है इसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अलग अलग प्राइजेस देखने के लिए मिलेगी। तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा आपको डिस्काउंट देखने के लिए मिलेगा वो है फोर्टी एट मंथ्स के साथ। अगर आप फोर्टी एट मंथ्स के साथ जाते हैं तो आपको just one forty nine rupees per month pay करना है, ठीक है। तो मैं तो आपको यही रिकमेंड करूंगा कि अगर आप एक बार वेबसाइट बनाने का प्लान कर चुके हैं तो आप यहाँ पर 48 मंथ्स के साथ ही जाएं। यहाँ पर आपको थ्री मंथ्स एक्स्ट्रा फ्री भी मिल जाएंगे। अदर प्लान्स के साथ ये फैसिलिटी नहीं है, तो आपको 48 मंथ्स के साथ ही जाना चाहिए। लेकिन अगर आपका बजट कम है तो ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी वाले प्लान के साथ जाना है, लेकिन बजट कम होने पर आप 24 मंथ्स के लिए भी ले सकते हैं। यहाँ पर आपको अभी के लिए one seventy nine rupees per month pay करना है। हो सकता है फ्यूचर में रेट कम ज़्यादा हो जाए, तो यहाँ पर आप दो साल के लिए भी परचेस कर सकते हैं और यहाँ पर आप चाहें तो 12 मंथ्स यानी एक साल के लिए भी परचेस कर सकते हैं। बट इस केस में आपको two thirty nine rupees per month देना पड़ेगा। लेकिन आप वन मंथ के लिए बिल्कुल परचेस मत करना, ये काफ़ी कॉस्टली हो जाता है और एक महीने में आप अपनी वेबसाइट को अच्छे से मैनेज भी नहीं कर पाएंगे और आप उसका एसईओ वगैरह भी नहीं कर पाएंगे और वन मंथ बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप कम से कम ट्वेल्व मंथ्स के लिए तो सेलेक्ट करना, लेकिन अगर आपका बजट अच्छा है तो मैं आपको यही बोलूँगा कि फोर्टी एट मंथ्स के साथ जाएं। यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने के लिए मिलेगा, साथ ही आपको थ्री मंथ फ्री मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं ये वाला प्लान सेलेक्ट करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। अब यहाँ पर आता है क्रिएट योर अकाउंट। अब आपको अपना एक अकाउंट बनाना है, उसके लिए आपको यहाँ पर एक ईमेल एड्रेस एंटर करना है, या फिर आप फेसबुक से लॉगिन कर सकते हैं या फिर आप गूगल से लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर अपना एक जीमेल एड्रेस एंटर करके अकाउंट क्रिएट कर लेता हूँ। आप अपने हिसाब से ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पर एक ईमेल एड्रेस एंटर कर दिया है। इसके बाद देखिए मैं यहाँ पर स्टेप नंबर थर्ड पर आ गया हूँ और यहाँ पर मुझे काफी सारे पेमेंट करने के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। आप अपने हिसाब से यहाँ पर कोई भी पेमेंट का माध्यम सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, आप यहाँ से पेमेंट का माध्यम सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको यूपीआई की फैसिलिटी मिल जाएगी, सबसे बेस्ट यही है। अगर आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है तो आप यूपीआई सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपके पास पेटीएम है या फिर गूगल पे है तो आप इनका भी यूज़ कर सकते हैं।
आप नेट बैंकिंग कर सकते हैं, ठीक है। क्रेडिट कार्ड का यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से कोई भी पेमेंट का माध्यम सेलेक्ट कर लेना। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट काम और करना है, वो है मेरा कूपन कोड यूज़ करना। तो उसके लिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है इस वेबसाइट को ओपन करने का। जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट को विजिट करेंगे तो मेरा कूपन कोड आपके लिए काम करेगा। तो यहाँ पर कूपन कोड भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में दे दिया है और वेबसाइट को ओपन करने के लिए लिंक भी मैंने आपको पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में दे रखा है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा हैव अ कूपन कोड, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर micro solution एंटर कर देना है। तो देखिए यहाँ पर मैं जैसे ही micro solution एंटर करूंगा तो यहाँ पर जो प्राइस है वो और कम हो जाएगी, आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। ओके, तो देखिए यहाँ पर प्राइस कम हो चुकी है, कूपन कोड अप्लाई हो गया है, तो आप इस कूपन कोड को जरूर यूज कर लेना। इसके बाद मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट करता हूँ, अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करता हूँ और पेमेंट को कर लेता हूँ। तो आप भी अपने हिसाब से किसी भी माध्यम को सेलेक्ट करके पेमेंट कर लेना। अब मैं पेमेंट करके आपको सीधे नेक्स्ट स्टेप बताऊंगा। आप जैसे ही फ्रेंड आप सक्सेसफुल पेमेंट कर देंगे तो आपके सामने ये वाला पेज आएगा, आप स्टार्ट नाउ पर क्लिक कर सकते हैं। और अगर आपके सामने ये वाला पेज नहीं आ रहा तो हो सकता है आपके पास ये वाला पेज आएगा, ठीक है। इसके अंदर आपको आपकी वेब होस्टिंग दिखाई दे जाएगी और उसके सामने आपको ये मैनेज वाला बटन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक कर देना तो आप इस वाले पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको स्टार्ट नाउ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें तीन ऑप्शन मिलेंगे, हम इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करेंगे। हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना है skip I don't want personalise experience, इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैंने इस पर क्लिक करा तो यहाँ पर देखिए अगेन मुझे दो ऑप्शन मिले कि क्या आप वर्डप्रेस का यूज़ करके वेबसाइट बनाना चाहते हैं या Hostinger website builder with AI का यूज़ करके वेबसाइट बनाना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो ट्यूटोरियल के अंदर मैं आपको Hostinger website builder का यूज़ करके और साथ ही एआई का यूज़ करके वेबसाइट बनाकर दिखाने वाला हूं। तो मैं ये वाला सेलेक्ट करूंगा। और वैसे मैंने इस पर भी एक वीडियो बना रखा है कि कैसे आप वर्डप्रेस इंस्टॉल करके वेबसाइट बना सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप उस वीडियो को देख लेना अगर आप वर्डप्रेस का यूज़ करना चाहते तो। बट हम website builder का यूज़ करेंगे, इसलिए मैं यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट पर क्लिक करा। इसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पेज आ जाएगा और यहाँ पर हमें बोला जाएगा क्लेम अ फ्री डोमेन, क्योंकि हमें वेब होस्टिंग के साथ एक फ्री डोमेन क्लेम करने की फैसिलिटी मिली है। तो हम क्या करेंगे, एक फ्री डोमेन यहाँ पर क्लेम करेंगे। और अगर आपके पास पहले से कोई डोमेन नेम है तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर एक डोमेन नेम क्लेम करने वाला हूँ तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट पर क्लिक करूंगा। जैसे मैंने इस पर क्लिक करा तो यहाँ पर मुझे एक बॉक्स मिला है, उसके अंदर मैंने एक डोमेन नेम को सर्च करके देखा है कि क्या वो अवेलेबल है या नहीं। तो मेरे केस में ये डोमेन नेम अवेलेबल था, इसलिए यहाँ पर डोमेन इज अवेलेबल दिखा रहा है। आप जो भी डोमेन नेम सर्च करके देखेंगे हो सकता है वो अवेलेबल ना हो, तो फिर आपको यहाँ पर डिफरेंट डोमेन नेम के साथ चेक करके देखना पड़ेगा। अगर अवेलेबल हुआ तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा डोमेन इज अवेलेबल, और अगर आपका वाला भी अवेलेबल है तो फिर आप यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर सकते हैं। तो मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर हमें डोमेन का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, तो आप भी इसी तरीके से डोमेन का रजिस्ट्रेशन कर लेना।
यहाँ से आपको क्या करना है, कंट्री को सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने जो फॉर्म आएगा इस फॉर्म को सही से फिल कर लेना। एड्रेस में कम से कम एक नंबर जरूर यूज करना, अन्यथा एड्रेस के अंदर एरर आएगी। तो मैंने यहाँ पर अब इस फॉर्म को फिल कर लिया है और अब मैं फिनिश रजिस्ट्रेशन बटन पर क्लिक कर दूंगा। तो जैसे फ्रेंड डोमेन का रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगा तो हमारे सामने ये वाला पेज आ जाएगा और इस पेज में हमें बोला जा रहा है कि आप अपनी वेबसाइट को एक मिनट में बना सकते हैं, वो भी एआई website builder का यूज करके। तो फ्रेंड्स मैं आपको एक मिनट के अंदर एआई website builder का यूज करके वेबसाइट बनाना जरूर बताऊंगा, पर मैं पहले आपको इसके अंदर प्री मेड टेम्पलेट्स का यूज करके वेबसाइट बनाना सिखाऊंगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पर यूज प्री मेड टेम्पलेट्स इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स आपके सामने भी कुछ इस तरीके से ये वाला पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको चूज your category, काफी सारी कैटेगरी की टेम्पलेट्स मिल जाएगी। अब यहाँ पर आप जिस भी पर्पज से वेबसाइट बनाना चाह रहे हैं उससे रिलेटेड एक अच्छी सी टेम्पलेट को सेलेक्ट करिए। आपको इन सभी के अंदर अच्छी अच्छी टेम्पलेट्स मिल जाएगी। जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कुछ के अंदर, जैसे अगर आप फोटोग्राफी पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको फोटोग्राफी से रिलेटेड काफ़ी सारी टेम्पलेट्स मिल जाएंगी। जैसे अगर आप यहाँ पर एंटरटेनमेंट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको एंटरटेनमेंट से रिलेटेड काफ़ी सारी टेम्पलेट्स मिल जाएगी। और अगर आप सर्विसेज के लिए वेबसाइट बनाना चाह रहे हैं तो देखिए यहाँ पर आपको काफ़ी सारी टेम्पलेट्स मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स आपको अपने वर्क के हिसाब से जो भी टेम्पलेट पसंद आए आप उसका पहले प्रीव्यू चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्रीव्यू पर क्लिक करना है आपको। प्रीव्यू पर क्लिक करने के बाद वो टेम्पलेट डेस्कटॉप वर्जन पर कैसी दिखाई देगी, यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके की दिखाई देगी। आप अपनी टेम्पलेट को पहले चेक कर सकते हैं कि वो कैसी दिखाई दे रही है। उसके बाद अगर आप टैबलेट पर देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से देखिए टैबलेट पर क्लिक करिए तो देखिए टैबलेट पर ये कुछ इस तरह की दिखाई देगी। मेन्यू सारे इधर आ गए। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि मोबाइल फोन पर ये कैसी दिखाई देगी तो आप यहाँ पर क्लिक करिए। यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह की दिखाई देगी। अगेन मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ डेस्कटॉप मोड पर तो इस तरह की दिखाई देगी। तो पहले आप प्रीव्यू करके अपनी टेम्पलेट को देख सकते हैं। अगर आपको अच्छी लगे तो यहाँ पर देखिए स्टार्ट बिल्डिंग इस पर क्लिक करना। इसके बाद चेंज टेम्पलेट इस पर क्लिक कर देना। बट इससे क्या होगा कि जो भी आपकी पुरानी टेम्पलेट है वो डिलीट हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, तो हम आ चुके हैं होस्टिंगर के website builder के अंदर और यहाँ से हम इस टेम्पलेट को पूरा बिल्ड कर सकते हैं, पूरा चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ऊपर में सबसे पहले आपको दो मोड मिल जाएंगे चेक करने के लिए। एक मोड मिलेगा डेस्कटॉप जो कि अभी दिखाई दे रहा है और एक है मोबाइल। मोबाइल पर क्लिक करके आप ये चेक कर सकते हैं कि जो भी टेक्स्ट वगैरह आपने एडिट करा है वो मोबाइल में कहीं कट तो नहीं रहा। तो आपको हमेशा लाइव करने से पहले एक बार चेक करना है कि मोबाइल में आपकी वेबसाइट परफेक्ट दिखाई दे रही है या नहीं। तो अभी तो हमने एडिट नहीं करा, तो वापस हम यहाँ पर डेस्कटॉप पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको अंडू और रिडू के लिए शॉर्टकट मिल जाएंगे। अगर आपकी वेबसाइट में आपसे गलती से कोई चेंजेस हो गया है तो आप अंडू कर सकते हैं और आप चाहें तो वापस रिडू कर सकते हैं। इसके बाद जो भी डोमेन नेम के साथ आप अपनी वेबसाइट को बना रहे होंगे वो डोमेन नेम यहाँ शो हो रहा होगा। सेव करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है, आप सेव कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रीव्यू का ऑप्शन मिलता है, आप अपनी वेबसाइट को प्रीव्यू करके देख सकते हैं। और लास्ट में हम गो लाइव पर क्लिक करके वेबसाइट को लाइव करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ हेडर को कैसे एडिट करते हैं। तो ये जो सेक्शन अभी सेलेक्ट हुआ है यह है हेडर। हेडर में हमारे पास होता है लोगो, और यहाँ पर है हमारे पास मेन्यूज। तो यहाँ पर जो ये मेन्यूज आ रहे हैं, ये मेन्यूज कहाँ से कंट्रोल हो रहे हैं वो देखिए। सबसे पहले हमने यहाँ पर क्लिक करा, क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर एडिट हेडर, यहाँ पर नीचे ही हमें ऑप्शन मिल जाएगा एडिट हेडर का, इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप इसके अंदर से क्या क्या कर सकते हैं पहले वो देख लो। तो यहाँ पर लेआउट के अंदर आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा मेक हेडर स्टिकी। अगर ये ऑन है तो जो आपका हेडर है ना वो स्क्रॉल के दौरान आगे नहीं बढ़ेगा। मतलब देखिए अभी ये ऑन है ना, तो मैं इसको अगर आपको प्रीव्यू करके दिखाऊं और मैं स्क्रॉल करूं तो देखो ये फिक्स है, अभी स्टिक है, ठीक है। और अगर आप उसे ऑफ कर देते हैं तो ये क्या होगा, ये भी स्क्रॉल में चला जाएगा। कैसे, देखो दिखाता हूँ। इसे मैं ऑफ कर देता हूँ, प्रीव्यू करते हैं। देखिए अब हेडर जो है ना वो भी हाइड हो रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं हेडर को। तो इसे मैं वापस स्टिकी रख देता हूँ। यहाँ से आप मेन्यू की पोजीशन चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप सेंटर में करना चाहें तो सेंटर में कर सकते हैं, यहाँ से आप चाहे तो लेफ्ट कर सकते हैं, यहाँ से वापस आप राइट कर सकते हैं। मेन्यू के अंदर जो आइटम है उसके अंदर जो स्पेस है इनकी स्पेसिंग को चेंज कर सकते हैं। तो आप एक बार इन्हें कम ज़्यादा करके देख लेना। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है लोगो का। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लोगो चेंज करने की फैसिलिटी मिल जाती है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा रिप्लेस इमेज नाम का ये ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपने पहले से कोई लोगो बना रखा है तो आपको अपलोड फाइल पर क्लिक करके अपने लोगो को यहाँ पर अपलोड कर देना है। और लोगो बनाने की आपको काफ़ी सारी साइट मिल जाएगी, आप गूगल पर सर्च कर लेना और अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग एक लोगो को बना लेना और उस फाइल को यहाँ पर अपलोड कर देना है, ठीक है। और फिर आप इस तरीके से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं जैसे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर वो जो लोगो है वो आ जाएगा और उस लोगो के आप विड्थ बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और आप चाहें तो लोगो की जो पोजीशन है उसे भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं सेंटर कर देता हूँ तो लोगो देखो सेंटर में आ गया है, ठीक है। राइट में कर सकते हैं बट राइट में अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि मेन्यूज हैं, इसलिए वापस मैं लेफ्ट कर देता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है इसके अंदर स्टाइल का, और स्टाइल से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हेडर का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ट्रांसपेरेंट हेडर रखना चाहे कर सकते हैं आप। टेक्स्ट का जो फॉन्ट है वो चेंज कर सकते हैं हेडर का, हेडर का टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखो काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अब बात करते हैं कि अगर आपको मेन्यूज़ को यहाँ पर रीनेम करना हो या फिर आपको नए मेन्यूज़ को ऐड करना हो तो कैसे करेंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिलेगा एडिट नेविगेशन का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर जो मेन्यूज़ बने हुए हैं वो सभी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और मेन्यूज़ के अंदर जो भी फाइल्स हैं वो भी आपको दिखाई दे जाएंगी, ठीक है। अब जैसे मान लो आपको नाम चेंज करना हो मेन्यू का तो देखो आप कैसे करेंगे। तो मैं यहाँ पर प्रेस लिखा हुआ इसे चेंज करके दिखाता हूँ। इसके सामने ये आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको रीनेम का ही ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना और यहाँ से आप नेम को बदल सकते हैं। तो मैं फिलहाल इसका नाम टेस्ट रख देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको पेज का यूआरएल पेस्ट करना है। जिस भी पेज को आपको लिंक करना हो इस मेन्यू के साथ उसका यूआरएल यहाँ पर पेस्ट कर देना। उसके बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है। देखो यहाँ पर मेन्यू का नाम चेंज होकर टेस्ट हो गया है। आप इनकी पोजीशन को भी बदल सकते हैं, जैसे टेस्ट को मैं अबाउट के नीचे लेके जाता हूँ। मैंने ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप कर दिया तो देखो टेस्ट यहाँ पर आ गया अबाउट के बाद। आप किसी भी मेन्यू को डिलीट कर सकते हैं, सेटिंग्स में जाना, डिलीट पर क्लिक कर देना। आप डुप्लीकेट कर सकते हैं, ठीक है, पासवर्ड लगा सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद एसईओ सेटिंग्स कर सकते हैं और आप चाहें तो इस वाले पेज को होम पेज भी बना सकते हैं। अब अगर आपको इसके अंदर और पेज ऐड करना हो तो कैसे करेंगे? अब फ्रेंड्स आपको अगर इन सभी पेजेस के अलावा आपको नए पेज ऐड करना हो तो कैसे करेंगे, उसके लिए यहाँ पर आपको ऐड पेज का ही ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब यहाँ पर एक विंडो ओपन होगी, इस विंडो के अंदर आपको पहले से बने हुए कुछ पेज मिल जाएंगे। आप चाहो तो उन्हें सेलेक्ट कर सकते हो या फिर आप खुद का एक नया पेज बना सकते हो। तो यहाँ पर पहले मैं आपको इनके बारे में बता देता हूँ। अगर आप अपनी वेबसाइट में blog शामिल करना चाहते हैं, blog लिखना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप blog पर क्लिक कर दो। अलग से आपको blog के लिए एक मेन्यू मिल जाएगा और उसके अंदर सारे ब्लॉग्स होंगे। तो मैं यहाँ से एक blog तो ले ही लेता हूँ। इस पर मैंने क्लिक करा और यहाँ पर भी फिलहाल सेव कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखो blog का जो लिंक है वो क्रिएट हो चुका है और एक पेज आ चुका है। इस पर मैं क्लिक करूँगा तो देखो blog के अंदर मैं आ चुका हूँ। इसके अंदर मैं अपना blog लिखना स्टार्ट कर सकता हूँ। वापस से मैं आ जाता हूँ मेन्यू के अंदर और यहाँ पर एड पेज के अंदर आता हूँ और इसके अंदर देखिए हमें मिल जाता है कॉन्टैक्ट का पेज, सर्विसेज का पेज और प्रोजेक्ट्स का पेज। आप चाहो तो ऑनलाइन स्टोर को भी इसी के अंदर कनेक्ट कर सकते हो। अगर आप कुछ सेल करना चाहते हैं अपनी वेबसाइट से तो आप ऑनलाइन स्टोर सेटअप कर सकते हैं। इसे मैं डिटेल में किसी अदर वीडियो में बता दूंगा। अभी आप शॉर्टकट में देख लीजिए कि यहाँ से आप अपनी वेबसाइट के अंदर एक ऑनलाइन स्टोर भी क्रिएट कर सकते हैं। बस मैंने जैसे ही सेलेक्ट करा ये इसके अंदर ऐड हो गया है। देखिए अब अगर फ्रेंड्स आपको ऐसे ड्रॉप डाउन बनाना हो, जैसे देखो यहाँ पर ड्रॉप डाउन है, ये इस तरीके से बनाना हो तो कैसे बनाएंगे, इसके लिए यहाँ पर आपको ये मिल जाएगा ड्रॉप डाउन का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना। तो यहाँ पर देखो एक न्यू ड्रॉप डाउन के नाम से आ गया है, इसको मैं एडिट कर सकता हूँ और अभी जो भी मैंने बनाया है सभी को इसके अंदर रख देता हूँ। तो यहाँ पर देखो मैं रीनेम पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एक्स्ट्रा, ठीक है, इसे मैं आपको दिखाने के लिए लिख रहा हूँ। राइट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर एक एक्स्ट्रा नाम का ड्रॉप डाउन बन गया। मैं इसके अंदर बाकी के जो अभी मैंने यहाँ पर पेज बनाए थे ना टेस्ट, इसको लेके आ जाता हूँ। तो टेस्ट कहाँ है हमारा, ये रहा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने जैसे से ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप करा तो ये इसके अंदर आ चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप मेन्यूज़ को सेट कर सकते हैं, अपने हिसाब से नए मेन्यू बना सकते हैं, नए पेजेस ऐड कर सकते हैं उसके अंदर। मैंने यहाँ पर blog सेटअप करना बताया आपको और साथ ही मैंने आपको इसके अंदर ऑनलाइन स्टोर क्रिएट करना भी बता दिया है। अगर आप अलग से एक ऑनलाइन स्टोर वाली वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो वो भी आप इसके अंदर बना सकते हैं, बस आपको टेम्पलेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको ये फीचर तो मिल ही जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको लास्ट में जो ऑप्शन मिलेगा वो है एडिट स्टाइल्स का। इससे आप यहाँ पर हेडर का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, हेडर को ट्रांसपेरेंट बना सकते हैं, टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं यानी उसका फॉन्ट बदल सकते हैं और उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो ये आप एक बार करके देखना हो जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये मेन सेक्शन है हमारा, इसके अंदर ये इमेज है, इस इमेज को बदलना बहुत ही ईजी है। आपने जो भी टेम्पलेट सेलेक्ट करी है उसके अंदर इमेजेस जरूर होगी, तो आपको इमेज चेंज करना आना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर इसे सेलेक्ट करा और यहाँ पर ही हमें ऑप्शन मिल जाएगा एडिट इमेज का, इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर रिप्लेस इमेज पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, या तो अपने कंप्यूटर से इमेज को लेकर आऊँगा और चाहूँ तो मैं यहाँ पर फ्री इमेजेस पर क्लिक करके भी सर्च कर सकता हूँ। तो मैं अपने वेबसाइट के अकॉर्डिंग, अपने वर्क के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक इमेज को सेलेक्ट कर लूँगा और लगा दूंगा। फिलहाल अभी मैं क्या करता हूँ, डेमो के लिए यहाँ पर कोई भी एक इमेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ और एड टू पेज पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इमेज जो है वो चेंज हो चुकी है और इसी के अंदर आपको और भी ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे स्टाइल का, आप इसकी स्टाइल चेंज कर सकते हैं, ठीक है, रेडियस वगैरह चेंज करके देखना। इसके बाद एक्शन का ऑप्शन मिल जाएगा कि आप इस पर क्लिक करके इमेज पर क्लिक हो तो क्या करना चाहते हैं, तो आप किसी लिंक को यहाँ पर लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको शेप का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस इमेज को किसी शेप में लगाना चाहते हैं तो वो भी हो जाएगा। जैसे देखो यहाँ पर शेप में चेंज हो गया, ठीक है, किसी भी शेप में आप चेंज कर सकते हैं इस इमेज को, बट फिलहाल मैं यही रहने देता हूँ, इसलिए मैंने इसे कैंसिल कर दिया। एनिमेशन मिल जाएगा, आप इस शेप का कोई एनिमेशन लगा सकते हैं, जैसे देखो ये एनिमेशन आएगा, तो मैं यहाँ से स्लाइड वाला एनिमेशन रहने देता हूँ। इसके बाद ये जो टेक्स्ट है यहाँ पर, इस टेक्स्ट को भी एडिट किया जा सकता है। जस्ट यहाँ पर क्लिक करना है और एडिट टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर हम इस टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, जैसे मैं फ़िलहाल अभी welcome लिख देता हूँ। तो इस तरीके से आप टेक्स्ट को बदल सकते हैं। यहाँ से आप हेडिंग वगैरह चेंज कर सकते हैं, इसे पैराग्राफ बनाना है या हेडिंग बनाना है आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप इसका फ़ॉन्ट बदल सकते हैं, यहाँ से आप बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कर सकते हैं, यहाँ से आप लिस्ट बना सकते हैं। इस टेक्स्ट पर क्लिक करके लिंक क्रिएट कर सकते हैं, इसका अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से इसकी फॉर्मेटिंग को क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको और भी काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। इसके अंदर जो इंडेंट वगैरह है उसको सेट कर सकते हैं, इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं, इसके अंदर एनिमेशन लगा सकते हैं टेक्स्ट पे, और आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक ऑप्शन है एआई का। इसके अंदर जस्ट आपको क्या करना है कि अपने क्लाइंट के हिसाब से, उसके बिजनेस के हिसाब से यहाँ पर कुछ वर्ड्स लिखने हैं और उसके बाद आप जनरेट टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको एआई अपने आप यहाँ पर टेक्स्ट लिख कर दे देगा। आपको यहाँ पर ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरीके से आप इस टेक्स्ट को भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें चेंज की जा सकती है। आप जहाँ भी क्लिक करेंगे वहाँ आपको एडिट की फैसिलिटी मिल जाएगी। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि इसके अलावा भी अगर आपको वेबसाइट में नया सेक्शन क्रिएट करना है तो कैसे करेंगे। यहाँ पर आपको एड सेक्शन का ही ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको सेक्शन में क्या चाहिए वो आपसे बोल रहा है ये कि आप अबाउट लगाना चाहते हैं, गैलरी चाहिए, कॉन्टैक्ट फॉर्म चाहिए यहाँ पर, या, या फिर फुटर चाहिए, हेडलाइंस चाहिए, यहाँ पर आपको इमेज चाहिए, काफ़ी सारे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। अगर आपको एक ब्लैंक सेक्शन चाहिए तो यहाँ पर आप ऐड ब्लैंक सेक्शन पर क्लिक कर देना। मैं फिलहाल ऐड ब्लैंक सेक्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पर ऐड ब्लैंक सेक्शन पर क्लिक करा, एक ब्लैंक सेक्शन बनाया। मैंने इसलिए इस पर क्लिक करा था क्योंकि मैं आपको यहाँ पर और ऑप्शन लगाकर दिखा पाऊँ। तो इसके लिए यहाँ पर आपको प्लस बटन पर क्लिक करना है और इसके अंदर देखिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। फिलहाल अभी मैं यहाँ पर आपको वीडियो पर क्लिक करके यहाँ पर एक वीडियो लगाकर दिखाता हूँ। जैसे मैंने वीडियो पर क्लिक करा तो यहाँ पर एक वीडियो मिला है और यहाँ पर देखिए ग्रिड आपको मिलती है। इसके अंदर बहुत ही अच्छी फैसिलिटी है। इससे आप अपने एलिमेंट को इसके अंदर ईजिली एडजस्ट कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। देखो मैं यहाँ पर इसे सेट कर देता हूँ तो ये इस साइज़ में अच्छा लगेगा। ये मैंने इसके हिसाब से सेट कर दिया वीडियो। और यहाँ पर मैं वीडियो के बारे में लिखना चाहता हूँ तो कैसे लिखूँगा, तो इसके लिए मुझे यहाँ पर वापस प्लस पर क्लिक करना है ऐड एलिमेंट्स पर, और यहाँ पर टेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मुझे एक टेक्स्ट लिखने की फैसिलिटी मिल जाएगी और यहाँ पर पहले मैं इसे सेट कर देता हूँ। अब मैं इसका फ़ॉन्ट वगैरह सब यहाँ से एडिट कर ही सकता हूँ। अब तो आपको समझ में आ गया कि यहाँ से हम इसे एडिट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम एक वीडियो लगा सकते हैं हमारी वेबसाइट में और यहाँ पर हमने एक टेक्स्ट एलिमेंट ले लिया है। तो यहाँ पर प्लस बटन पर क्लिक करके आप यहाँ से एलिमेंट को अपनी वेबसाइट के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे यहाँ पर आपको। इसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, ये सब आप एडिट कर लेंगे। इमेज और टेक्स्ट ही है, देखिए इसके अंदर और कुछ नहीं है, सिर्फ इमेज है और टेक्स्ट है। आप अपनी टेम्पलेट के हिसाब से, अपने क्लाइंट के हिसाब से इमेज को और टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं। और देखिए आपको अपनी वेबसाइट के अंदर भी अगर ये सोशल मीडिया आइकन दिखाई दे रहे हैं तो इसको भी आप चेंज कर सकते हैं, यानी इसके अंदर जो लिंक है उसको बदल सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर अपना ट्विटर का अकाउंट लिंक करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको मिलेगा एडिट सोशल मीडिया आइकन, इस पर क्लिक करना। यहाँ पर आपको देखिए एक्स, अभी फिलहाल ट्विटर का नाम चेंज होकर एक्स हो गया है, तो यहाँ पर आप इसे चेंज कर सकते हैं। ठीक है, सेटिंग में जाना, यहाँ पर एडिट पर क्लिक करना, इसे एडिट कर लेना अपने वाले से। ऐसे आप फेसबुक और इंस्टाग्राम को बदल सकते हैं। वही स्टाइल, लेआउट और एनिमेशन तो आप यहाँ से चेंज कर ही सकते हैं इसकी। और यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आप डिलीट करना चाहें डिलीट कर दें। यहाँ पर आपको जैसे यूट्यूब को लिंक करना है तो आप यहाँ पर यूट्यूब भी ला सकते हैं, या अपनी कोई अदर वेबसाइट है उसे लिंक करना है तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप सोशल मीडिया को भी लिंक कर सकते हैं अपनी वेबसाइट के साथ। इसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा पेजेस एंड नेविगेशन। ये वही ऑप्शन है जो मैंने आपको मेन्यूज़ में से बताया था। ठीक है, इसे मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। यहाँ पर इसके अंदर एक ऑप्शन है ऐड लिंक का, आप इस पर क्लिक करके लिंक भी क्रिएट कर सकते हैं। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नया लिंक क्रिएट कर सकते हैं आप। यहाँ पर आप लिंक का नाम दे दो, जैसे कई बार आपको अपनी वेबसाइट में कुछ डाउनलोड करने का लिंक देना हो तो आप यहाँ पर दे सकते हैं। बस आपको लिंक का नाम देना है, यहाँ पर आपको वेब एड्रेस देना है उसका, और फिर सेव पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि जो लिंक है ना वो क्रिएट होकर आपको यहाँ मेन्यू के पास दिखाई देगा। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है वेबसाइट स्टाइल का। इसे भी ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ मेन्यूज़ के अंदर से ही। यहाँ से आप वेबसाइट का कलर चेंज कर सकते हैं। ठीक है, टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं, बटन्स का कलर चेंज कर सकते हैं, एनिमेशन बदल सकते हैं। जैसे आपको अपनी वेबसाइट में जो एनिमेशन है उसे चेंज करना है या लगाना है तो आप यहाँ से लगा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप जो ये पेंसिल का आपको आइकन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना। ये आपको blog लिखने के लिए अलग से फैसिलिटी दी गई है। अगर आप एक ब्लॉगिंग वेबसाइट बना रहे हैं तो आप यहाँ से जो नया पोस्ट है ना वो लिखेंगे। ठीक है, इसके लिए आपको ऐड न्यू पोस्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको पोस्ट क्रिएट करने की फैसिलिटी मिल जाएगी और डिटेल में जानना है तो इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। फिलहाल आप इस पर क्लिक करके एक पोस्ट लिख कर देख लेना अगर आप एक ब्लॉगिंग वेबसाइट बना रहे हैं तो। ऐसे यहाँ पर इसके नीचे आपको जो ऑप्शन मिलेंगे वो स्टोर क्रिएट करने से रिलेटेड मिलेंगे। जो भी आपने स्टोर क्रिएट करा है, अगर आप एक ई कॉमर्स स्टोर बना रहे हैं या e-commerce website बना रहे हैं तब आपको इस ऑप्शन की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ से आप अपना स्टोर मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे मैनेज स्टोर पर तो देखिए एक अलग से विंडो ओपन होगी।
यहाँ पर आपको अपने स्टोर का नाम देना है और आपके स्टोर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी, उसे फिल कर देना, आपके लिए एक स्टोर क्रिएट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, एक ही वीडियो में सब कुछ बताना अच्छा नहीं रहेगा। अगर मैं e-commerce website भी इसी के अंदर बताऊं, blog भी इसी के अंदर बताऊं, तो ये वीडियो वैसे ही काफ़ी बड़ा हो गया है। तो इसे मैं किसी अदर वीडियो में अलग से बताऊंगा पूरा डिटेल में। एक ई कॉमर्स स्टोर बनाएंगे हम website builder का यूज़ करके। इसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट और बहुत ही मज़ेदार ऑप्शन है वो है ए आई टूल्स का। इस पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको मिल जाएंगे ये तीन ऑप्शन और सबसे पहला है लोगो मेकर। इस पर क्लिक करके आप लोगो जनरेट कर सकते हैं अपनी वेबसाइट के लिए। यहाँ पर आपको अपने ब्रांड का नाम डालना है, फिलहाल मैं लिख देता हूँ यहाँ पर micro Solution. इसके बाद यहाँ पर ब्रांड का डिस्क्रिप्शन लिखना है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टेक्नोलॉजी और स्टार्ट क्रिएटिंग बटन पर क्लिक कर देता हूँ। थोड़ा सा टाइम लेता है ये लोगो को जनरेट करने में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एआई ने लोगो को जनरेट कर दिया है। तो यहाँ से मैं ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ और डाउनलोड पर क्लिक करता हूँ। तो ये डाउनलोड हो गया है और इस लोगो को अब मैं यूज़ कर सकता हूँ अपने वेबसाइट के अंदर। यहाँ पर देखिए मैं लोगो चेंज करके भी दिखा देता हूँ आपको। एडिट हेडर में गया मैं, लोगो में जाता हूँ, यहाँ से चेंज कर लेता हूँ और सेलेक्ट कर लेता हूँ अपनी ड्राइव में से जो अभी मैंने डाउनलोड करा है। अपलोड फाइल्स पर क्लिक करता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने लोगो को अपलोड कर दिया है। इसे सेलेक्ट करते हैं और देखिए यहाँ पर ये आ जाएगा अभी। देखिए लोगो यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर हम इस ऑप्शन में थे एआई टूल्स के अंदर। इसके बाद है एआई राइटर, बहुत ही यूजफुल है ये भी। इस पर क्लिक करते हैं। देखो मैं काम करता हूँ, यहाँ पर इस टेक्स्ट को लिखूंगा एआई राइटर की हेल्प से। यहाँ पर जाता हूँ, इसके अंदर एआई राइटर पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से देखिए हमसे पूछ रहा है कि आपको किस टॉपिक पर लिखना है। तो यहाँ से मैं ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ फिलहाल गेमिंग, और इसके अंदर मैं वीडियो गेम सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके अंदर अबाउट सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, इंग्लिश में यहाँ पर जीबी रख लेता हूँ और जनरेट टेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। तो ये टेक्स्ट को जनरेट कर देगा मेरे लिए, थोड़ा सा टाइम लेगा। तो यहाँ पर इसने कुछ टेक्स्ट को जनरेट करा है, मैं यहीं से कॉपी कर सकता हूँ और कॉपी करने के बाद मेरे को जहाँ भी रिक्वायरमेंट है मैं वहाँ पर पेस्ट कर सकता हूँ। और इसका जो फॉन्ट वगैरह है वो थोड़ा सा कम करना पड़ेगा मुझे, साइज़ काफ़ी बड़ी हो गई है और इसकी साइज़ मैंने थोड़ी यहाँ पर कम कर दी है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप एआई से टेक्स्ट को राइट करवा सकते हैं इस ऑप्शन की हेल्प से। इससे आप अपनी वेबसाइट को काफ़ी फास्ट बना लेंगे। इसके बाद लास्ट ऑप्शन है एआई हिट मैप। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी वेबसाइट में जो भी इंपॉर्टेंट होगा, जिस पर सबसे पहले आपके यूज़र की निगाह जाएगी, वो हाईलाइट हो जाएगा, उस पर आपको काम करना होगा, ये ऐसे बताता है। तो ये जनरेट कर रहा है अटेंशन मैप को। अगर हम शुरुआत से देखें तो ये बता रहा है कि ये सबसे पहले दिखाई देता है किसी को भी वेबसाइट के अंदर। उसके बाद बता रहा है कि यहाँ यहाँ पर सबका अटेंशन जाएगा। तो इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद है यहाँ पर एनालिटिक्स का ऑप्शन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप एनालिटिक्स चेक कर सकते हैं अपनी वेबसाइट का। जर्नल सेटिंग्स के अंदर देखिए आपको यहाँ पर आपकी वेबसाइट का फेविकॉन आइकन चेंज करने की फैसिलिटी मिल जाएगी। जैसे देखिए यहाँ पर आपको होस्टिंगर का दिखाई दे रहा है, इस तरीके से आप अपनी वेबसाइट का भी लगा सकते हैं। यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करता हूँ मैं, यहाँ पर एड इमेज पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से अपलोड कर लेता हूँ। अभी मैंने बनाया था एक। ओके, तो मैंने यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर लिया और कैंसिल कर देता हूँ। तो जब मैं अपनी वेबसाइट को लाइव करूँगा तब ये दिखाई देगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर और जनरल सेटिंग्स मिल जाएगी, थोड़ी सी एडवांस है, इसे मैं आपको आगे किसी और वीडियो में बता दूंगा। इंटीग्रेशन के अंदर आप यहाँ पर कस्टम कोड भी लगा सकते हैं, गूगल एनालिटिक्स का जो कोड होता है वो आप यहाँ पर ला सकते हैं और यहाँ पर आप व्हाट्सअप को लिंक कर सकते हैं। इसके लिए आपको थोड़ी सी एडवांस नॉलेज होना ज़रूरी है। अगर आपका blog जो है वो एडसेंस अप्रूवल है तो आप यहाँ पर गूगल का एडसेंस अकाउंट कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा काम करेंगे तो आपको इन सभी चीज़ों के बारे में पता लग जाएगा धीरे धीरे। एनालिटिक्स के अंदर आपकी वेबसाइट का जो एनालिटिक्स है वो दिखाई देगा, ट्रैफिक वगैरह आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। एसईओ के अंदर आपको अपनी वेबसाइट का एसईओ करने की फैसिलिटी मिलेगी। यहाँ पर आपको अपने बिजनेस का नाम डालना है और जो जो ये इन्फॉर्मेशन आपसे पूछ रहा है वो सब आप फिल कर देना, इससे आपकी वेबसाइट का एसईओ हो जाएगा। एसईओ का मतलब होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, इससे आपकी वेबसाइट रैंक करती है। इसके बाद फ्रेंड्स ये जो ऑप्शन है लैंग्वेज चेंज करने के लिए है, यहाँ से आप किसी भी टूल को सर्च कर सकते हैं सर्च ऑप्शन से। लास्ट में आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आप इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी कि कैसे आप website builder का यूज़ करते हुए किसी भी टेम्पलेट को एडिट कर सकते हैं। ओके, अब यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट बात पर ध्यान देना है, वो है कि जब भी आप वेबसाइट को लाइव करें उससे पहले आप क्या करें, इसे एक बार मोबाइल वर्जन पर सेलेक्ट करके एडिट जरूर कर लें, क्योंकि कई बार क्या होता है मोबाइल वर्जन पर ये जो टेक्स्ट वगैरह ये कटने लग जाता है। हमें डेस्कटॉप वर्जन पर जो दिखाई दे रहा है वो मोबाइल वर्जन पर दिखाई दे ऐसा जरूरी नहीं है। तो इस तरीके से आप भी अपनी वेबसाइट को एक बार मोबाइल पर चेक कर लेना कि किस तरीके से मोबाइल पर इसका प्रीव्यू आएगा। जब आप मोबाइल पर चेंजेस करेंगे तो डेस्कटॉप पर इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो सिर्फ मोबाइल के लिए अप्लाई होता है। तो फ्रेंड्स ये तो हमने देखा कि कैसे website builder का यूज़ करके और टेम्पलेट को सेलेक्ट करके वेबसाइट बनाई जाती है। अब मैं आपको इसका एक कमाल का फीचर बताता हूँ, वो है Artificial Intelligence यानी एआई का यूज़ करके वेबसाइट बनाना। और इसमें कुछ ही सेकंड्स में वेबसाइट आपको खुद बनाकर दे देगा, आपको कुछ भी सेलेक्ट नहीं करना। तो कैसे करेंगे इस काम को वो अब मैं आपको बताता हूँ। यदि फ्रेंड्स आपको टेम्पलेट बदलनी हो, आपको टेम्पलेट अच्छी नहीं लग रही है तो आप कैसे बदलेंगे, तो आपको यहाँ पर ये तीन डॉट मिलेंगे, इस पर क्लिक करना। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा चूज अ टेम्पलेट, इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पर आपको वापस से टेम्पलेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। मैं यहाँ पर वापस बैक टू बिल्डर पर क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको वेबसाइट मैनेजर ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आपको स्टोर मैनेजर ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपकी e-commerce website है तो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। अब यहाँ पर वो ऑप्शन है जिसे मैं आप, आपको बताने वाला हूँ, क्रिएट विथ एआई। अगर आपको एआई यानी Artificial Intelligence यूज़ करके वेबसाइट बनानी है तो इस पर आप क्लिक कर देना। इसके बाद आपको मिलेगा स्टार्ट क्रिएटिंग, इस पर क्लिक करना। ये वही ऑप्शन है जो शुरुआत में हमें दिखाई दे रहा था। इसके बाद यहाँ पर ही हमसे बोल रहा है कि जिस टेम्पलेट पे अभी आप काम कर रहे थे वो परमानेंट डिलीट हो जाएगी। तो ठीक है, हो जाए तो कोई बात नहीं। यहाँ पर हम क्लिक करते हैं चेंज टेम्पलेट पर। अब देखिए फ्रेंड्स, एआई से वेबसाइट बनवाने के लिए इसे हमें कुछ हिंट तो देना पड़ेगी कि वेबसाइट किससे रिलेटेड बनानी है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप अपनी ब्रांड का नाम लिख देना। एग्जाम्पल के लिए मैं micro solution लिख देता हूँ।
इसके बाद ये आपसे बोलेगा कि वेबसाइट का टाइप सेलेक्ट करिए, तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ पोर्टफोलियो। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि मैं किस टाइप का पोर्टफोलियो बनाना चाहता हूँ उसके बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। थोड़ा बहुत आपको डिस्क्रिप्शन देना पड़ेगा। आप जिस भी क्लाइंट के लिए वेबसाइट बना रहे हो उसके बिजनेस के बारे में आप थोड़ा सा यहाँ पर लिख दीजिए ताकि इसको पता लग पाए कि किससे रिलेटेड वेबसाइट बनानी है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन लिख दिया है फोटोग्राफर से रिलेटेड। मैं एक पोर्टफोलियो बना रहा हूँ फोटोग्राफर के लिए। अब यहाँ पर मैं क्लिक कर दूंगा create a website पर। तो यहाँ पर देखिए एआई के थ्रू वेबसाइट बनना स्टार्ट हो चुकी है। थोड़ा सा टाइम लेता ही है। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पर इसने फोटोग्राफर का पोर्टफोलियो तैयार कर दिया है, यानी एक वेबसाइट बनाकर दे दी है। यहाँ पर ये तीन स्टाइल देता है। तो नंबर वन स्टाइल तो कुछ इस तरह की लग रही है। नंबर टू भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर नीचे देखिए नंबर टू में इमेज कुछ इस तरीके से आ रही है। नंबर थ्री चेक कर लेते हैं। ओके, नंबर थ्री थोड़ी ठीक लग रही है। जिस तरीके से देखिए फ्रेंड, दो मिनट में मैगी नहीं बनती। अगर आप दो मिनट में मैगी बनाएंगे तो उसका स्वाद उतना अच्छा नहीं आएगा। उसी तरीके से एक मिनट में परफेक्ट वेबसाइट बन जाए ये पॉसिबल नहीं है। थोड़ा बहुत चेंजेस तो आपको करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कोई भी एक स्टाइल को सेलेक्ट कर लेना है अगर आपने एआई से बनवाया है तो। उसके बाद आपको फुल एडिट मोड इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अगेन website builder ही ओपन होगा, जिसे ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। तो यहाँ पर एआई ने जो वेबसाइट बनाकर दी थी वो हमने website builder में ओपन कर ली है। अब यहाँ से तो हम एडिट कर ही सकते हैं, वो सब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास दो ऑप्शन है। आप चाहें तो टेम्पलेट सेलेक्ट करके website builder से वेबसाइट बना सकते हैं और आप चाहें तो एआई का यूज़ करके भी वेबसाइट बना सकते हैं। फिर आप website builder से उसे एडिट कर सकते हैं। अब अगर फ्रेंड्स आपकी वेबसाइट कंप्लीट हो चुकी है, अब उसे अगर आपको लाइव लाना है तो उसके लिए फिर आपको यहाँ पर गो लाइव इस बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए आपको ये वाला पेज दिखाई देगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपकी वेबसाइट लाइव हो चुकी है और आपको डोमेन नेम दिखाई दे जाएगा। आप इस बटन पर क्लिक करके एक बार चेक कर सकते हैं। तो देखिए हमारी वेबसाइट लाइव आ चुकी है अब। तो देखिए लाइव आने के बाद ये कुछ इस तरह की दिखाई दे रही है जो अभी हमने एआई से क्रिएट करी थी। और यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, जो ये कॉन्टैक्ट फॉर्म है इसके अंदर आपको कोई सेटिंग नहीं करनी है, ये पहले से ही कंप्लीट है। जो भी इस कॉन्टैक्ट फॉर्म को फिल करेगा, सबमिट पर क्लिक करेगा, तो जो भी आपने रजिस्ट्रेशन के दौरान ईमेल एड्रेस दिया था होस्टिंगर को, उस ईमेल पर आपके बाय डिफ़ॉल्ट मेल आने लग जाएंगे। जो भी यहाँ से मैसेज वगैरह करेगा वो सभी आपको उस ईमेल पर रिसीव होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें वर्डप्रेस के अंदर जैसे चेंज करते हैं वो सब नहीं करना पड़ता। ओके फ्रेंड्स, तो आप website builder का यूज़ करके या फिर एआई का यूज़ करके वेबसाइट बनाना सीख गए होंगे। अब अगर आप इस website builder वाले प्लान को परचेस करना चाहते हैं, यानी वेब होस्टिंग को परचेस करना चाहते हैं, तो लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और पिन कमेंट में दे रखा है। आप उस लिंक को फॉलो करके अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको एक और नए वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करके जरूर जाना, और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.